अंग्रेजी बोलने की एक बेहतरीन क्लास आज मैं आपको कराने वाली हूँ, जिसमें आप अगर किसी के बारे में कुछ बोल रहे हैं, किसी के बारे में किसी को कुछ बता रहे हैं, या कोई अगर मतलब कोई चीज़ है या नहीं है, वैसी है या नहीं है, या उससे संबंधित कोई सवाल पूछना चाह रहे हैं, तो आज की क्लास में जो आपको तरीके बताऊंगी उसके माध्यम से आप आसानी से अपनी बातों को सही तरीके से रख पाएंगे। और चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अंग्रेजी बोलने के लिए वाक्यों को बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे। ऐसे बेसिक से सीखेंगे मतलब जहां पर आप बिल्कुल अगर शुरुआत भी कर रहे हैं ना, तो कोई समस्या वाली बात नहीं है, शुरुआत में ही आप अच्छी तरीके से चीजों को सीख जाएंगे। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अगर आप कह रहे हैं किसी को, अगर या बोलना चाह रहे हैं कि तुम हो या आप हैं, मतलब वाक्य में तो और भी चीजें होंगी डेफिनेटली, और आप इसके अलावा क्या बोल रहे हैं कि तुम हो या आप हैं, आप अपने वाक्य में इनका इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप you are का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? You are का इस्तेमाल करेंगे। जैसे तुम एक कवि हो, क्या कह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं हम लोग यहाँ पर कि तुम एक कवि हो, यू आर अ पोएट। देखिए इससे कि, कितना आसान हो गया ये वाला वाक्य। आपको पता है कि अगर वाक्य में तुम और हो लगा हुआ है तो यू आर तो लगना ही लगना है, ये पता है ना। और एक कवि की अंग्रेजी तो बहुत आसान है, a poet, you are a poet, तुम एक कवि हो, यू आर अ पोएट। तुम नहीं हो या आप नहीं हैं, यू आर नॉट. सिंपल सी बात है, नहीं, ना, नो, नहीं, नॉट, ये सब का इस्तेमाल करेंगे तो यू आर के साथ नॉट का इस्तेमाल हो जाएगा और सिंपली ये बन जाएगा। अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं हिंदी वाक्य में तुम नहीं हो या आप नहीं हैं तो इस्तेमाल करेंगे you are not. Hey everyone, welcome to Be Banker spoken English class. स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं प्रीति मैम और आज की क्लास बेहतरीन क्लास है क्योंकि वाक्य बनाने की बेसिक्स को सीख रहे हैं हम लोग। तो चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। उसके पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार आ रहे हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको जरूर पता लग जाए। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। हम क्या कहना चाह रहे थे? हम कहना चाह रहे थे कि आप नहीं हैं या तुम नहीं हो, है ना, ये कहना चाह रहे थे। कैसे बोलेंगे अंग्रेजी में? चलिए एक वाक्य लेते हैं। आप कवि नहीं हैं, आप कवि नहीं हैं, you are not a poet. आप कवि नहीं हैं, you are not a poet. क्या आप हैं, क्या तुम हो? अगर ये वाक्य में इस्तेमाल हो रहा है तो आर यू का इस्तेमाल होगा, आर यू. जैसे क्या आप कवि हैं, आर यू अ पोएट। क्या आप एक कवि हैं, आर यू अ पोएट। बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं मैं हूं, जब भी आप किसी वाक्य में इस्तेमाल कर रहे हैं तो I am का इस्तेमाल होता ही होता है। करेक्ट, ये बात तो पता होगी। I am का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं एक डॉक्टर हूँ, I am a doctor. मैं एक डॉक्टर हूँ, I am a doctor. मैं नहीं हूँ, i am not. मैं नहीं हूँ, i am not. मैं एक डॉक्टर नहीं हूँ, I am not a doctor. मैं एक डॉक्टर नहीं हूँ, I am not a doctor. क्या मैं हूँ, सवाल कर रहे हैं। देखिए कुल तीन तरीके के वाक्यों को कर रहे हैं। मैंने बताया कि बेसिक वाक्य बनाना सीखेंगे और बेसिक वाक्य में भी हम लोग आम जिंदगी में कुल दो तीन तरीके चार तरीके के वाक्यों का ही तो इस्तेमाल करते हैं, है ना। एक हमारा नॉर्मल सा वाक्य होता है, एक ना नहीं लगा हुआ वाक्य होता है, एक सवाल पूछने वाला वाक्य होता है, और भी वाक्य के टाइप्स होते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो बातचीत हमारी होती है वो इन्हीं तीन वाक्यों के ऊपर बेसिक वाली बेस्ड होती है। तो हमने इन तीनों को कवर करना है ताकि हमें चाहे तो हम कुछ बोल रहे हों, चाहे तो हम कुछ ना नहीं नॉट लगा करके बोल रहे हों, या तो हम लोग कोई सवाल पूछ रहे हों, हमको ये तीनों के लिए तैयार होना चाहिए, है ना। तो चलिए, क्या मैं हूं, ये सवाल पूछने वाला वाक्य है, तो कहेंगे एम आई, एम आई। क्या मैं एक डॉक्टर हूं, एम आई ए डॉक्टर। क्या मैं एक डॉक्टर हूं, एम आई ए डॉक्टर। देखिए ये वाला जो वाक्य है ना, अब ये तो ऐसी बात हो गई कि सवाल पूछने के लिए डॉक्टर खुद ही को पूछ रहा है क्या मैं एक डॉक्टर हूँ, है ना, तो ये थोड़ा सा कॉमेडी सीन हो जाएगा। बट ये वाला सवाल किस जगह कब, कब इस्तेमाल करते हैं, जैसे, अम, आप अगर, आपने अगर कुछ नहीं किया है लेकिन फिर भी आपको दोष दिया जा रहा है, तो कहते हैं ना कि एम आई रॉन्ग, क्या मैं गलत हूँ, एम आई रॉन्ग। कुछ आपने कहा, कुछ आपने बोला तो सामने वाले को पसंद नहीं आया या गलत आपको बोला जा रहा है, तो आप, हम लोग नहीं कहते कि तुम ही बताओ क्या मैं गलत हूँ, है ना, एम आई रॉन्ग। इस तरीके से इस वाक्य का इस्तेमाल किया जाता है। अगला है वह है, इस्तेमाल होगा ही इज, लेकिन मेल यहाँ पर क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि ही शब्द का इस्तेमाल यानी कि अंग्रेजी में देखिए वह है जो है ये हिंदी में जब आप बात करें तो चाहे आप लड़की के बारे में बात कर रहे हो या लड़के के बारे में, मतलब मैं यहाँ पर, अ, पुरुष और महिला की बात कर रही हूँ, अ, मेल फीमेल की, अगर आप दोनों में से किसी के भी बारे में बात कर रहे हो तो अंग्रेजी में, हिंदी में वह है के तौर पर हम लोग इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन अंग्रेजी में हमारे पास ना, अ, दो शब्द हैं, एक शब्द जो फीमेल के लिए इस्तेमाल होता है, एक शब्द जो है वो मेल, पुरुष के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो पुरुष के लिए यानी कि मेल के लिए जो इस्तेमाल होता है वो शब्द है ही। तो वह है, अगर ये ऐसे वाक्य में इस्तेमाल हो रहा हो जो कि पुरुष के लिए वाक्य इस्तेमाल हो रहा है तो ही इज का इस्तेमाल होगा। जैसे वह एक वकील है, ही इज अ लॉयर। तो ये जो है लॉयर कौन है भाई, ये कोई पुरुष की बात आप कर रहे हैं, ठीक है, कि मेरा दोस्त राहुल एक लॉयर है, right, he is a lawyer. वह एक कवि है, वह एक वकील है, ही इज अ लॉयर। वह नहीं है, ही इज नॉट का इस्तेमाल होगा। वह नहीं है, ही इज नॉट। वह वकील नहीं है, he is not a lawyer. वह एक वकील नहीं है, he is not a lawyer. क्या वह है, इज ही सवाल कर रहे हैं, क्या वह है, इज ही। क्या वह वकील है, इज ही अ लॉयर। क्या वह वकील है, इज ही अ लॉयर। तो आगे बढ़ने से पहले बता दूं, जिसका आपको था इंतजार वो घड़ी आ चुकी है। जी हाँ, एक हज़ार शब्द वर्ड मीनिंग वाली जो ई बुक है वो लाइव है, यानी कि वो अवेलेबल है अब। तो आप इजीली ये एक हज़ार वर्ड मीनिंग वाली ई बुक जो है व्हाट्सएप नहीं तो टेलीग्राम पर मैसेज करके डाउनलोड कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा सीधे सीधे अगर आपको ई बुक डाउनलोड करनी है तो नीचे जो वेबसाइट लिखी हुई है डब्ल्यू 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 डॉट, इसको अपने मोबाइल ब्राउजर पर करें टाइप। आप एक ऐसे पेज पर पहुंचेंगे जहां पर आपको ये चारों की चारों ई बुक्स जो है वो दिख जाएगी आपकी नजरों के सामने। आप इन चारों को डाउनलोड करके अपने फोन के डाउनलोड सेक्शन में रख सकते हैं, हमेशा हमेशा के लिए रख सकते हैं और जब मन चाहा तब बुक खोल करके पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए, आप word meaning, mini spoken English course, course tenses और बेसिक प्लस Spoken English के कोर्स, ये चारों के चारों ई बुक आपका कर रही है इंतजार। क्लास खत्म होने के बाद जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं शी इज का। ये भी है वह है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया इसके पहले कि अगर बात महिला की हो रही है, फीमेल की हो रही है, तो अंग्रेजी में शब्द है शी, इसका इस्तेमाल करेंगे, ये हो जाएगा शी इज. वह एक वैज्ञानिक है, शी इज अ साइंटिस्ट। वह एक वैज्ञानिक है, शी इज अ साइंटिस्ट। वह नहीं है, शी इज नॉट. वह नहीं है, शी इज नॉट. वह वैज्ञानिक नहीं है, she is not a scientist. वह एक वैज्ञानिक नहीं है, she is not a scientist. क्या वह है, इज शी. क्या वह है, इज शी. क्या वह वैज्ञानिक है, इज शी अ साइंटिस्ट. क्या वह वैज्ञानिक है, इज शी अ साइंटिस्ट. आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यह है कि। जब हम लोग हिंदी में बात करते हैं यह ऐसा है, यह वैसा है, इस तरीके से बात करते हैं, है ना। तो यह है इस्तेमाल होगा इट इज का। किसका इस्तेमाल होगा, इट इज का इस्तेमाल होगा। जैसे कहते हैं ये नया है, इट इज न्यू। यह नया है, इट इज न्यू। यह नहीं है जब आप कह रहे हो, कहेंगे इट इज नॉट. क्या कहेंगे, कहेंगे इट इज नॉट. यह नया नहीं है, इट इज नॉट न्यू.
यह नया नहीं है, इट इज नॉट न्यू। क्या यह है? इज इट? सवाल पूछ रहे हैं, है ना? क्या यह है? इज इट? क्या ये नया है? इज इट न्यू? क्या ये नया है? इज इट न्यू? अगला है वी आर, हम हैं के जगह पर इस्तेमाल होता है वी आर का इस्तेमाल। हम कलाकार हैं, वी आर आर्टिस्ट्स। हम कलाकार हैं, वी आर आर्टिस्ट। हम नहीं हैं, वी आर नॉट। हम नहीं हैं, वी आर नॉट। हम कलाकार नहीं हैं, वी आर नॉट आर्टिस्ट्स। हम कलाकार नहीं हैं, वी आर नॉट आर्टिस्ट्स। क्या हम हैं? सवाल पूछ रहे हैं, है ना? क्या हम हैं? आर वी? क्या हम हैं? आर वी? क्या हम कलाकार हैं? आर वी आर्टिस्ट्स? क्या हम कलाकार हैं? आर वी आर्टिस्ट्स? अगला है यू आर, तुम सब हो, आप सब हैं, है ना? यू का इस्तेमाल जैसा कि आप जानते ही हैं हिंदी में आप, तुम, तू, तुम सब, आप सब, इन सब के जगह पर यू का इस्तेमाल किया जाता है। तो जब आप कह रहे हो तुम सब हो या आप सब हैं तो यू आर का इस्तेमाल करेंगे। तुम सब लीडर्स हो, यू आर लीडर्स। तुम सब लीडर्स हो, यू आर लीडर्स। तुम सब नहीं हो, आप सब नहीं हैं, यू आर नॉट। क्या इस्तेमाल हो रहा है? यू आर नॉट। तुम सब लीडर्स नहीं हो, यू आर नॉट लीडर्स। तुम सब लीडर्स नहीं हो, यू आर नॉट लीडर्स। क्या तुम हो? क्या तुम सब हो? क्या आप सब हैं? आर यू, क्या इस्तेमाल होगा? आर यू। क्या तुम सब लीडर्स हो? आर यू लीडर्स? क्या तुम सब लीडर्स हो? Are you leaders? They are, जब इस्तेमाल कर रहे हैं वे हैं या वे लोग हैं, इस्तेमाल हो रहा है दे आर। वे सब इंजीनियर्स हैं, दे आर इंजीनियर्स। वे सब इंजीनियर्स हैं, दे आर इंजीनियर्स। वे नहीं हैं, वे लोग नहीं हैं, दे आर नॉट. क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? दे आर नॉट. वे सब इंजीनियर्स नहीं हैं, दे आर नॉट इंजीनियर्स। वे सब इंजीनियर्स नहीं हैं, दे आर नॉट इंजीनियर्स। क्या वे हैं या क्या वे लोग हैं? आर दे, क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? आर दे।
क्या वे सब इंजीनियर्स हैं? Are they engineers? क्या वे सब इंजीनियर्स हैं? Are they engineers? तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास, जहां पर हमें अगर किसी के बारे में बात करनी हो, अपने बारे में, दूसरे के बारे में, सबके बारे में अगर बात करनी हो, चाहे तो स्टेटमेंट देना हो, चाहे नेगेटिव वाक्य कहना हो जिसमें ना, नहीं, नो, नॉट लगा हुआ रहता है, या सवाल पूछना हो, तरीका वाक्य का कैसा हो, बेसिक जितनी भी थी वाक्य को वार्तालाप करने वाले वाक्यों की, वो मैंने आपको करा दी। लेकिन आपको भी इसके बाद एक काम करना है, तब जा करके आप जो है सही तरीके से आप बेसिक english बोलना शुरू कर पाओगे। आपको क्या करना है, आपको जो है इन सबके ऊपर बेस्ड ना और पांच पांच वाक्य प्रैक्टिस करने हैं, और ये पांच पांच वाक्य आपको कमेंट सेक्शन में प्रैक्टिस करने हैं, तभी जाके मैं मानूंगी कि आपने प्रैक्टिस की है। नहीं तो ऐसे तो आप कह देते हो कि हाँ मैम हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, पर आप लोग करते नहीं हो। इसी वजह से तो समस्या होती है अंग्रेजी बोलने में, होती है ना? झूठ बोल रही हूँ बताओ, नहीं करते हैं ना प्रैक्टिस? तो आज आप बताइए, आप प्रॉमिस करिए कि आप प्रैक्टिस करेंगे। कमेंट सेक्शन में आप ये जितने भी मैंने आपको बताया, जैसे I am, I am not, am I, इसका इस्तेमाल करके पांच पांच वाक्य का प्रैक्टिस करेंगे, यू का इस्तेमाल करके करेंगे, he, she, it, they, we, इन सब का इस्तेमाल करके आप प्रैक्टिस करेंगे फाइव फाइव जो sentences है वो, और हर एक टाइप का, राइट। तो चलिए कमेंट सेक्शन में चालू हो जाइए, प्रैक्टिस करनी शुरू कर दीजिए। इसके साथ ही बता दूं, वर्ड मीनिंग की जो ई बुक है वो आ चुकी है, वन थाउजेंड वोकैबुलरी है, हैंड पिक्ड है, यानी कि मैंने खुद ने चुन करके ये जो वोकैबुलरी है, जो वर्ड मीनिंग है, वो आपके लिए ये ई बुक डिजाइन की है, जो इसमें ऐसे आपको शब्द मिलेंगे जो बहुत ज़्यादा आपको इस्तेमाल होते हैं बेसिक कॉन्वर्सेशंस करने में। तो आप ज़रूर से इस ई बुक को जो है आप डाउनलोड कर लें। इस नंबर को मोबाइल पर सेव कर लीजिए। इस नंबर के ज़रिए आप हमारे साथ व्हाट्सएप नहीं तो टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। आप टेंसेस की ई बुक को भी ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, फुल कॉन्सेप्ट इसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। बेसिक प्लस Spoken English की ई बुक और इसकी कोर्स को तो करना एक मस्ट है, क्योंकि ये जो है फ्री बेहतरीन Spoken English की कोर्स है, तो ज़रूर आप इसको भी करिए। साथ ही मिनी Spoken English कोर्स इसकी बुक के लिए भी आपको जो है इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आज चारों किताबें अगर आपको एक साथ चाहिए तो ये जो वेबसाइट है डब्ल्यू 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 डॉट, इस वेबसाइट को अपने मोबाइल ब्राउजर पर टाइप करिए, टाइप करके सर्च करिए। सर्च करेंगे तो पेज पर पहुंचेंगे एक, जहां पर ये चारों की चारों ई बुक्स आपका इंतजार कर रही हैं और आप चारों को जो है डाउनलोड कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं। आप इस नंबर को सेव करके हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। स्टेटस चेक कर लीजिएगा, व्हाट्सएप का दिख जाएगा आपको।
अच्छा, टेलीग्राम का चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा। इस लिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं ज्वाइन करने के लिए, इस नंबर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं ज्वाइन करने के लिए। दो बातों का ख्याल रखेंगे, बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन का चैनल जो है वही आपको ज्वाइन करना है जिसमें अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स होंगे। मेरा नाम नहीं है कहीं पर भी चैनल पर, तो अगर आपको मेरे नाम का कोई चैनल दिखता है तो क्लियरली बोल रही हूँ वो नकली चैनल है। वहाँ पर आपके साथ अगर धोखाधड़ी बाई चांस हो जाती है तो आपको सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि हो सकती है, है ना। तो सावधानी बरतिए और सही ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन करिए। वहां पर आप हमारी पेड कोर्सेज की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। प्रीमियम Spoken English का कोर्स है, बेसिक English रीडिंग का कोर्स है, बेहतरीन कोर्सेज हैं। आप फ्रेश बैच इनकी कब शुरू होगी, आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं, ये सारी बातें आप टेलीग्राम नहीं तो व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं। तो चलिए मैं आपसे मिलूंगी आपके अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker Spoken English class.